हलो फ्रेंड मैं हूँ सीट और आप देख रहे है टेको ट्रीक यूटूब चनल तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कैसे आप लोग गूगल एडवर्ट से रिफन ले सकते अपने बैंक अकाउंट में और ये रिफन आपको उसी बैंक अकाउंट में म मैं आपको ये मोबाइल पर करके दिखाऊंगा क्योंकि मेरा लैपटोप का स्क्रीन डेकॉडर एप्लिकेशन फिलाल काम नहीं कर रहा है इसलिए मैं आपको मोबाइल पर करके दिखाऊंगा और उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए है और अभी तक इस चैनल को सब्सक अगया जो सबसे फर्स्ट में आया है इसे क्लिक कीजिए सिंपली उसके बाद यहां पर आपको साइन करना होगा मैं इसे डिक्स्टॉप में कर लेता हूँ डिक्स्टॉप साइड तो यह हो गया मेरा डिक्स्टॉप साइड मोड यहां पर हम सिंपली साइन करेंगे यहां पर थोड़ा लेट होता है अपना आपका जितना भी फास्ट नेट है यहां पर आपका स्लो हो गई होगा तो यह हो गया मेरा ओपन और यह रहा मेरा गूगल एड़वर्ड एकाउंट ठीक है यहां पर मेरा 500 रुपाई है जिसका मैंने अभी तक यूज नहीं किया है और यह मैं अपने बैंक अकाउंट में रिफंड करूंगा ठीक है तो यहां पर आपको सिंप्ली टूल्स वाले ऑप्शन में जाना है और यहां पर देखिए सेट अप जो ऑप्शन है मैं आपको दिख करूंगा तो नीचे दिखिए जो में के पेमेंट लिखा हुआ है यहां पर आपको कुछ और दिखाएगा जब आप इसे रिफंड करेंगे व्यू पेमेंट डिटेल्स ऐसा कुछ लिखा आएगा ठीक है तो हम सिंप्ली इसे बैक करेंगे बैक करने के बाद फीट से टूल् करके देखिए यहां पर प्रेफरेंस एक ओप्षेन आ रहा है ठीक है इस पर आपको सिंप्ली क्लिक करना है यहाँ पर दीखिए नीचे एक option आ रहा है account status active मेरा account अभी active है ठीक है इस option में click किजिए यहाँ पर दीखिए नीचे option आ रहा है cancel my account ठीक है अब को करना होगा cancel my account में click इसका मतलब है आपका refund processing यहाँ पर start हो जाएगा जब आप इसे click करेंगे cancel my account तो मैं यहाँ पर simply cancel my account कर देता हूँ यहाँ पर cancel account तो देखिए यहाँ पर अभी आ रहा है reactivate my account मेरा अभी processing start हो गया refund का processing start हो गया और इसका यह मतलब नहीं है जो आप मैंने click किया cancel my account इसका यह मतलब नहीं है कि आपका account delete हो गया वगयरा वगयरा ऐसा कुछ नहीं है जब आपका refund आ जाएगा ना तब आप यहाँ पर reactivate my account कर सकते तब आपका ad word फिर से start हो जाएगा तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ फिर से जाके टूल्स में billing sorry यहाँ पर मैं फिर से टूल्स में जाऊँगा उसके बाद billing में जाऊँगा billing summary तो देगे यहाँ पर दिखा रहा है view refund details मैं इसे करूंगा simply click और यहाँ पर कुछ लिखा रहा है notification प्लीस review your estimated refund if you have costs costs that were not billed before cancellation your final refund may be lower than shown value from promotional offers and credits is non-refundable refund that will go to the original payment method about यह रहा मेरा bank account मेरा यह Paytm का है within one week यह आपको लग जाता है one week लग जाता है refund animatic है one week से two week लग जाता है कि मेरा एक दोस्त का आया था उसका two weeks में आया था तो ऐसी लगता है one week से two week ऐसे लग जाता ठीक है तो I hope आप लोग समझ गए होंगे अगर नहीं समझे तो फिर से दोबारा देख लीजिए फिर से देख लीजिए दोबारा यहाँ पर उत पटंग कुछ यहाँ पर मत क्लिक कीजिए जैसे मैंने दिखाये आपको वैसे ही आप लोग कीजिए आपका refund आ जाएगा दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीस लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिसको refund लेना है Google AdWords से शेयर कीजिए उनको और comment करके बताईए मुझे कैसे लगा यह वीडियो आपको और सब्सक्राइब कीजिए और तो दोस्तो मिलता है अगले कोई नए वीडियो में नए कुछ ट्रिक्स के साथ आज के लिए इतना है थैंक यू